अब बात करते हैं इन दोर के जहां T.I.E. की मौत की जिम्मेदार मानी जा रही महिला A.S.I. रंजना खांडेल पिछले चार दिनों में दो बार फेस्बुक मेसेंजर पर ओनलाइन आ चुकी है पुलिस अधिकारियों की माने तो महिला A.S.I.E. का मुबाइल उन्हें नहीं मिला है लेकिन बापजूद इसके वह कैसे ओनलाइन आ रही है यह जांच का भी सह है अधिकारियों के सामने वह बार बार अपने बयान बदल रही है फिलहाल T.I.E. की कथित पत्निया जरूर अपने अपने बयान दर्ज करवा चुकी है रीगल चौराहे पर इसी असिस्टेंट पुलिस कमिशनल आफिस के परिसर में 24 जून को गोली कांड हुआ था जिसमें भोपाल में पदस्त T.I.E. हाकम सिंग पवार ने इन दोर में पदस्त A.S.I.E. रंजना खांडेल को गोली मारी और फिर खुल सिर में गोली मार कर आत्मात्या कर ली थी मामले में अब जांज बलग मेलिंग सहीत अन्य बिंदियों पर टिक गई है रंजना अपना नेजी अस्पताल में उपचार करा रही है इसी बीच पुलिस उसके दस से ज्यादा बार बयान ले चुकी है वह बिरोधाभासी बयान दर्ज करा रही है इसी बीच रविवार को रंजना अपने Facebook मेसंजर को हैंडल कर रही थी जबकि अधिकारियों का कहना था कि उसका मोबाइल जब तो नहीं हो पाया है जो घटना सलसे गायब है इसके बाद गुरवार को अचानक सुबह 8 बजे से रंजना अपने Facebook मेसंजर पर ओनलाइन दिख रही थी कुछ देर बाद वे आफलाइन हो गई थी बताया जाता है कि मोबाइल गायब है तो Facebook मेसंजर कौन चला रहा है रंजना अस्पताल में उप्चार करवा रही है उसका मोबाइल पुलिस को नहीं मिला है इसी बीचवे मेसंजर पर ओनलाइन है तो कौन उसका मेसंजर चला रहा है यह जाच का विसे है वहीं उसे वह किसी अन मोबाइल लेपटॉप या किसी अन डिवाइस से तो नहीं चला रही है इसकी भी जाज की जानी चाहिए